अलो उन विल्कम गाई सो आगे देग बैट फिर से आप सब का चैनल के इस नए वीडियो में तो आज हम बात करने वाले हैं कि क्या लियोनल मेसी जो है बारसिलोना के साथ अपना रिश्टा दो कि किसी और कलब को जोईन कर सकते हैं या फिर नहीं तो चलिए जादा टाइम आरे ही है वो ये कि एरिक अविडाल जो बारसा के स्पोर्टिंग डारेक्टर हैं उन्होंने एक इंट्रव्यू के दरान ये कह दिया था कि काफी खिलाडी जो थे वेलवर्दे से खुश नहीं थे और ट्रेनिंग में भी बहुत जादा मेहनत नहीं कर रहे हैं जिसके बाद लेनी चाहिए चाहे वो खिलाडी है या फिर डारेक्टर इसके लावा उन्होंने ये भी कहा कि जब भी आप किसी खिलाडी के बारे में बात करें तो उनके नाम जरूर बताएं नहीं तो वो बात जो है सबी खिलाडियों के लिए मानी जाती है तो इसी बात के चलते हैं यह यहाँ पर माना यह जा रहा था कि मैसी जो है अभी खुश नहीं है करन्ट बारसिलोना बोर्ट से और टीम से तो यहाँ पर वो लीव कर जाएंगे समर के लिए और यहाँ पर सबसे बड़ी टीम जो उनकी दावेदार लग रहे हैं साइन की वो सबसे बड़ी मानी जाती है मैं मैंचेस्टर सीटी क्यों उसके बारे में अब जानते हैं सबसे बड़ी वज़ा जिसके कारण देखिए मैसी का नाम हमेशा मैंचेस्टर सीटी के साथ जूड़ा जाता है वह वहां के मैनेजर जो है पैप गौाडिएोला यह जाता है सो सवाल अब यहाँ पर यह आता है कि क्या मैंचेस्टर सिटी जो है अफॉर्ड कर सकती है लियोनल मैसी की भारी वेज और उनकी ट्रांसफर फी तो जी हाँ दोस्तो इस कांसर हाँ है क्योंकि मैंचेस्टर सिटी जो है वो आभूदा भी उनाइटिट ग्रूप के अंडर है त अगर हम बात करें ट्रांसफर फी की तो मैसी के कॉंट्राक्ट में हमेशा से एक क्लॉज रहा है कि एंड अफ दे सीजन वो किसी भी दूसरे कलब को जॉइन कर सकते हैं और फ्री ट्रांसफर तो यहाँ पर देखिए साइन तो मैंचेस्टर सिटी कर सकती है अब सवाल है कि म मैसी जोईन कर रहे हैं मैंचेस्टर सिटी लेकिन ऐसा नजर नहीं आ रहा है क्यूंकि बार्सिलोना के वो लेजेंड और उन्हें वहाँ पर अपना करियर फिनिश करना चाहिए इसके लावा मैंचेस्टर सिटी के करन्ट मैनेजर पेप गौडियोलना भी यह खुद माना है कि वो चाहते हैं कि लियोनल मैसी जो है अपना करियर बार्सिलोना में ही फिनिश करें मैसी के अगर हम बात करें तो वो इस सिटूइशन में भले ही नराज यहाँ पर नजर आ रहे हैं लेकिन बार्सिलोना को छोडने की जहाँ पर बात आती है तो यहाँ पर वो देखें अपनी फैमिली को ज़ादा प्रियोरिटी देते हैं क्योंकि वो फैमिली गाए हैं एक त यहाँ पर यह थे कुछ फैक्टर जो कि ग्रीन लाइट बिल्कुल नहीं शो करते हैं उनको डिपार्चर को लेकर इसके अलावा देखें अब टाइम जो है वो अल्रेडी हमें बता देगा कि मैसी जो है अपना कॉंट्राक्ट रिन्यू करते हैं या फिर नहीं तो अगर वो कॉंट्राक्ट रिन्यू करते हैं तो यहीं पर रिटायर करेंगे अगर नहीं करते हैं तो यहां पर लग रहा है वो डिपार्चर के लिए किसी ओर टीम को देख रहे हैं तो आह उतकि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी और तब-तक के लिए हमेशा की तरह देखते रें फ्रीकिक सेंग